Service commission के recruitment की बात हो रही है यहाँ पर, जहाँ पे recruitment निकला है for the services in group B under school and mass education department. ठीक है, तो स्कूलिंग और एजुकेशन डिपार्टमेंट में यहाँ पे recruitment आया है। पब्लिक सर्विस कमीशन है, एडवर्टाइजमेंट नंबर 15 फॉर 21-22 के लिए। तो सबसे पहले बात करते हैं वैकेंसी पोजीशंस की। तो यहाँ पे अनरिजर्व के लिए 83 पोस्ट हैं, एस सी के लिए 15 जिसमें से 5 वुमेन के लिए हैं, एससी के लिए 26 और एसटी के लिए 36। तो यहाँ पर 160 टोटल पोस्ट हैं जिसमें से 54 जो है वो वुमेन कैंडिडेट्स के लिए रिजर्व्ड हैं। तो अगर एज की बात करें तो एज यहाँ पर मिनिमम जो है वो 21 इयर्स रखा जाए रखा गया है और मैक्सिमम आपका 32 इयर्स है। ठीक है, उसके साथ साथ रिलैक्सेशन भी है, जैसा हर एक exam में रहता है 5 इयर्स का एस सी एस टी के लिए, ठीक है, फिर एस सी बी सी के लिए भी और एक्स सर्विसमैन के लिए 10 इयर्स का जो है रिलैक्सेशन है एज के अंदर। तो एजुकेशन Qualification में यहाँ पर एज अ टीचर आपको यहाँ पर रख सकते हैं। तो एजुकेशन Qualification भी यहाँ पर bachelor's degree in arts, science या कॉमर्स किसी में भी चल सकती है, विथ मास्टर्स डिग्री आपकी होनी चाहिए जिसमें कंप्यूटर नॉलेज आपका थोड़ा बहुत आना चाहिए। उसके साथ अगर इस ये नहीं है तो फिर masters degree in arts, science, commerce with bachelor degree in education with basic knowledge. तो अगर कंप्यूटर की थोड़ी बहुत नॉलेज होनी चाहिए, फिर वो आपकी मास्टर्स डिग्री में हो या फिर सिंपलर बैचलर्स डिग्री में हो, या फिर अगर आपका integrated B A, B Ed, B S C है कंप्लीट तो भी आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। बात करें एग्जामिनेशन फ़ी की तो five hundred rupees non refundable fee है यहाँ पर, ठीक है, जिसमें से जो candidates belong to S C S T जो होंगे वो पर्सन विद डिसेबिलिटी उनको उनको एग्जेम्प्टेड रहेगी फ़ी। सिलेक्शन की बात करें तो सिलेक्शन में यहाँ पे बोला गया है कि रिटर्न exam होगी और उसके साथ वाइवा वोस टेस्ट होगा। तो रिटर्न exam जो होगी वो तीन पेपर्स में होंगे, जिसमें जनरल इंग्लिश, जनरल नॉलेज और एजुकेशन के ऊपर यहाँ पर जो है आपकी exam होगी। हर एक पेपर दो घंटे का होगा, ठीक है। तो देख लीजिए आप ये सभी जो आ, कुछ भी मोड ऑफ सिलेक्शन के जो लिखे हुए इंस्ट्रक्शंस हैं। बात करें अप्लाई कैसे करना है तो अप्लाई करने के लिए आपको इस वाली वेबसाइट पे जाना पड़ेगा O P S C dot G O V dot in के ऊपर, ठीक है। वहाँ पर जाकर आपको online application form fill up करना है सभी सभी इन्फॉर्मेशन को पढ़ने के बाद, और फिर उसको आपको कंप्लीट फिलअप करने के बाद आपको पेमेंट ऑफ फीस करनी है, ठीक है। बात करें लास्ट डेट की और जो ओपनिंग ऑफ इस एग्जामिनेशन की जो डेट है वो है ट्वेल्थ ऑफ नवंबर 2021 से लेकर टेंथ ऑफ दिसंबर 2021, यानी कि नवंबर में ये एप्लीकेशन फॉर्म ओपन होंगे, ठीक है, यानी कि आप अप्लाई कर सकेंगे, ठीक है। 160 पोस्ट हैं जिसके जो स्केल है, पे ऑफ स्केल है वो forty four thousand nine hundred rupees, level ten का स्केल है, तो स्केल भी बहुत ही अच्छा है, ठीक है। तो अगर आप इसमें एलिजिबल हैं तो इसमें ज़रूर अप्लाई करें, ठीक है। Alright guys, so thank you very much for watching the video. Please like, share and subscribe to the channel. Thank you.